Good morning friends, invasive mechanical ventilator की इस सीरीज़ में आज हम डिस्कस करेंगे मॉड्यूल फोर के बारे में, जिसमें हम ventilator कैसे स्टार्ट करते हैं और इसके Technical Aspects क्या-क्या हैं। Ventilator कई टाइप के आते हैं, कई सारी कंपनियां बनाती हैं, लेकिन जो इंडिया में कॉमन है वो मैके के हैं, ड्रैगर के हैं, या आप देख सकते हैं सेकंड वाला ड्रैगर का है, और कुछ कोविड टाइम में ये पीएम केयर के आए थे। अदर कंपनियां हैमिल्टन है, जनरल इलेक्ट्रिक है और भी कई कंपनियां हैं जो Mechanical Ventilator प्रोवाइड करती हैं। कंसेप्ट सब में सेम है, लेकिन कुछ Technical Aspect, कुछ सेटिंग्स अलग-अलग होती हैं जो कि हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हम लोग अपनी आईसीयू में मैके का ventilator यूज़ करते हैं, इसलिए सारी सेटिंग मैं उसी में आपको करके दिखाऊंगा। ये हमारे ventilator टेक्नीशियन है मिस्टर अनीश अहमद, ये आपको बताएंगे कि ventilator कैसे स्टार्ट करते हैं। ये मैके का ventilator है जिस पर लिखा हुआ है सर्वो आई, ये बिल्कुल स्विच ऑफ है। जब patient आता है तो उसे कैसे स्टार्ट करते हैं ये पूरा डिटेल में बताएंगे। इसमें दो पोर्ट होते हैं, ये एक्सहेलेशन, ये इनहेलेशन। यहाँ से गैस निकलती है और यहाँ पे ये एक्सपायरेशन होता है। इसमें दो ट्यूबिंग होती हैं, आप देख रहे हैं, ये वाइट वाली है जो ऑक्सीजन पोर्ट है, ये ब्लैक वाली है जिससे कि एयर जाती है। इसके दो पोर्ट वॉल में होते हैं, एक ऑक्सीजन का, एक एयर का। अब इसको हम, ये देखिए वाइट वाला ऑक्सीजन का है, ये ऑक्सीजन पोर्ट में चला जाएगा, और ये वाला मिक्स्ड एयर का है, ये एयर वाले पोर्ट में चला जाएगा। अभी ventilator स्विच ऑफ है हमारा, तो इसका हम पावर प्लग लगा देंगे जो कि किसी भी इलेक्ट्रिक कनेक्शन से लगता है। अब देख रहे हैं ये पीछे बैक साइड है, ये शटर है, इस शटर से ये स्विच ऑन कर लेते हैं और बाद में इस शटर को हम बंद कर देंगे। अब ऑन करने के बाद में ये मैके लिखा आएगा इस पे, और आप देख रहे हैं अब इसमें ये आता है कि do you want to start pre use check. तो जब भी नया patient आता है उसमें हमें ये पास कराना पड़ता है कि ये ventilator फिट है कि नहीं है, इसके सारे कनेक्शंस ठीक है कि नहीं है, ये सब हमें चेक करना पड़ता है। तो ventilator पूछ रहा है do you want to re start pre use check, तो हमें इसमें यस दबाना है। इसमें दबाने से पहले हमें मेक श्योर करना है, ये एक ट्यूब होती है इसमें कि दो एंड होते हैं, ये ventilator पास करने के लिए चाहिए होती है। इसका एक एंड एक्सपायरेटरी लिम्ब से जुड़ा होता है, दूसरा एंड इंस्पिरेटरी लिम्ब से जुड़ा होता है। चलिए अब देखते हैं इसको। अब इसमें आप देख रहे हैं एक इंस्पिरेटरी लिम्ब में जोड़ दिया और दूसरा एंड एक्सपायरेटरी लिम्ब में जोड़ दिया।
अब इसमें फिर पूछ रहा है do you want to start pre check use, yes. तो अब इसको हम दबा देंगे, स्विच कर देंगे। अब इसमें कई सारे पैरामीटर्स हैं, तो ये एक एक करके इसमें चेक करते हैं। अब इसमें बोल रहा है कि connect test tube between inspiratory and expiratory, वो हम पहले से अटैच कर चुके हैं। तो कई सारे पैरामीटर्स हैं जैसे internal test, barometer test, gas supply test, internal leakage test, pressure transducer test, safety valve test, O two cell, flow sensor, ये सारे हमें एक एक करके चेक करने होते हैं। अगर इनमें से कोई भी अगर फॉल्टी है तो वो हम ventilator किसी नए patient में यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो कभी कभार जैसे कि मान लो ऑक्सीजन लीक हो रहा है तो ये बता देगा कि ऑक्सीजन आपकी सप्लाई ठीक है कि नहीं है। तो कहीं भी कोई एयर लीकेज है, ऑक्सीजन लीकेज है, कहीं सर्किट ख़राब है, कोई बैटरी प्रॉब्लम है, तो ये बता देगा। अब जैसे इसमें ये आ गया कि वन, आ, बैटरी एक ख़राब है। एक्चुअली ventilator में क्या है कि चार से पाँच बैटरी होती हैं, अगर एक बैटरी ख़राब है तो इसमें डिस्प्ले में बताएगा कि ये बैटरी ख़राब है, लेकिन ventilator चलता रहेगा क्योंकि जो बाकी चार बैटरी है वो बैकअप देती रहेंगी। अब इसमें है अनप्लग पावर। ये चेक करते समय एक बार ये ज़रूर कहता है कि आप स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करिए, तो हम प्लग को स्विच ऑफ करते हैं फिर ऑन करते हैं। अब इसमें आता है ये, अब देखिए इसमें सब चेक हो गया सब। अब सर्किट टेस्ट हो रहा है और इसके बाद अलार्म स्टेट टेस्ट हो जाएगी, अलार्म इसके सारे ठीक है कि नहीं है। तो सारा चेक हो जाने के बाद में अब इसे देखिए सारा चेक हो गया। अब इसमें ये स्टैंड बाई मोड आ जाता है। अब इसमें आप देख रहे हैं कि ये स्टार्ट वेंटिलेशन का एक बटन है और एक इधर इसके दिख नहीं रहा है, एक एनआईवी होता है, एक Invasive Mechanical Ventilator होता है। तो जो भी हमें चाहिए होता है हम इसको प्रेस कर देते हैं। अब ये ventilator हमारे लिए रेडी है, हम patient के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब ventilator से patient के बीच में जो ट्यूबिंग्स होती है उसको बोलते हैं वेंटी सर्किट। इसमें दो ट्यूब होती हैं, एक ट्यूब इंस्पिरेटरी फ्लो से जुड़ी होती है और दूसरा एक्सपिरेटरी पोर्ट से जुड़ी होती है। ये एक वाई शेप जैसी होती है, इस पे फिल्टर लगाते हैं, ये एच एम ई फिल्टर है और ये एक कैथेटर माउंट है। तो इस कैथेटर माउंट के इस एंड से ये एंडोट्रेकियल ट्यूब से जुड़ता है और इस प्रकार ventilator patient के बीच में कनेक्शन एस्टेब्लिश होता है। तो अब ये देखते हैं कैसे लगाते हैं इसको।
ये वेंटी सर्किट है, ये एच एम ई फिल्टर है, एक माउंट कैथेटर है। इसमें एक लिम्ब इंस्पिरेटरी, अ, पोर से जुड़ती है, एक एक्सपिरेटरी पोर से जुड़ गई। ये स्टैंड है जिसपे कि हम सर्किट हैंग कर देते हैं ताकि patient जम, ये आई मीन सर्किट ज़मीन पे ना पड़ा रहे। दूसरा एंड हम लोग patient एंडोट्रेकियल से जोड़ देते हैं और स्टार्ट का बटन दबा देते हैं। अब इसमें आप देख रहे हैं ये टेस्ट लंग से हमने जोड़ रखा है और इसमें इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी, अ, जो फ्लो कर्व है वो आ रहे हैं। देख सकते हैं ये प्रेशर टाइम कर्व है, ये फ्लो टाइम कर्व है और ये वॉल्यूम टाइम कर्व है। तो इसका मतलब हमारा ventilator सही से काम कर रहा है। जब ventilator टेस्ट लंग से चेक हो जाएगा उसके बाद में हम patient को लगाते हैं। तो आज की मॉड्यूल में बस इतना ही, बाकी Technical Aspect हम दूसरे मॉड्यूल में डिस्कस करेंगे। फिर मिलेंगे एक नए मॉड्यूल के साथ में। Thank you, thank you very much.